तो धोले हम हाँ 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 स्टार्ट फेश पास लगाया तो बोलने लेगा फेश पेक लगाया था फेश पेक किसकी चीजे से इंपूर्व किया था धर में बनाया था यह टर्मरी खल्दी बेसन मलाई दूद और शहद शैद नहीं डाया है और इसके बेनिफटे चांग यह पेस में एक ग्लो लेके आता है साहDER साथ हल्दि जो होती है वह वह आप हैसे हम जानते हैं हल्दी के कितने सारे बेनिफिट्स होता है तो यह फेस से सारे सारे साक्ट और लिख बेसन हल्दी पेसे हैए पूरा प आग के नीचे जो भी डाक सर्कल उनको लाइट करता है जो फेशल हेर्स को लाइट करता है तो यह बीजकिल के बहुत सारे बेनेफीट से कप करना चीह यह हम तुवीक्स यह फिर आफ्ट towel कर सकते हैं मत में एक या दो बार कर सकते हैं अपने फेस के अकौर्डिंग किकर कितना बच्चों गिसके बहुत जादा सॉफ्ट होती तो उनको तो नीट नहीं है लेकिन यंग चे और जो भी कोई भी कर सकते हैं अगर करने की इच्छा है इसको थोड़ा सा टाइट होने दे मेंस 15-20 मिनट्स तो उसके आफ्टर वाउश कर सकता है किसी भी नॉर्मल पानी से तो जो यह हम से पेस्ट बनाए था उसमें दूट डाला था हलका सा तीन से चार चमच और ज्यादा जो पेस्ट है उसको थिक नहीं करना है मतलब तो फिर फेस पेक जम जाएगा और नहीं जादा उसको वह बिल्कुल गीला बने और जादा टाइट हो जाए एक उसकी अच्छी एक अच्छी क्वांटिटी में सारा समान लेके हां बहुत सारे फेस्ट पैक मिलते हैं पाउडर के फॉर्म में लेकिन यह जो है इसमें चाहे तो हम अनी भी आड़ कर सकता है और कुछ और अलोवेरा वगेरा भी आड़ के जा सकते हैं लेकिन यह जो मैंने पैक पने मतलब जरूरत के अकॉर्डिंग जो भी समान इसमें हम और कमपोनेंट्स भी आड़का आलोवेरा के बहुत सारे फादा है कच्छा अलोवेरा हम लगा सकते हैं डायरेक्ट हम नैचुरल अलोवेरा उसके भी बहुत बेनिफिट्स है बट यह जो पैक है बेसीकली इसमें जो जो चीजे इंक्लूडे से हल्दी बेसन यह बहुत नॉर्मल है यह सभी घरों में मिल जाती हल्दी तो हम सभी के घरों में होती है और बेसन भ पानी बीट कह जा सकता है क्योंकि बाकी दो जो जो इसके बहुत है जासे बहुत जादा स्ट्रॉंग है यह कहीं लगा हुआ है नहीं के लिन कहले से आप मलब चाह वह चेंजी दिख रही है चेंज इस बहुत सारे है जैसे कि फेस्पे ग्लो है यह ब्लाकेट्स रिमोवड ह है और लाइट हो जाते हैं आइस की नीचे जो है यह बिसिकली नोस के ब्लाकेट्स चोगते हैं कुछ हुआ है हां हां सब कुछ लाइट हो गया और अभी खुद भी देखना कितने चेंजिस हुए है गवारस है अब मैं इसको थोड़ी देर दूप में तुखा लेतो और ज्यादा साव दिखने लगेगा अब अब